सो गाइज़ ये स्लीव डिज़ाइन बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन लास्टिक ले ली है, जिनकी चौड़ाई क्वार्टर इंच है। सो इस तरह से पतली सी हमने लास्टिक ले लेनी है। प्लास्टिक का कलर ब्लैक या वाइट कुछ भी हो सकता है। तीन लास्टिक ली है एंड इसके बाद हमारी ये सिंपल स्लीव है। सो ये हमारी मेगा स्लीव है जिनकी cutting हमने कर ली है। इसके बाद मैं आपको फैब्रिक बता देती हूँ। फैब्रिक आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं, जैसा भी आपका सूट है। सो मेरे पास फ्रेंच क्रेब है तो इसी में मैं बता रही हूँ। अगर आप सर्दियों के लिए कोई सूट बना रहे हैं तो उसमें आप ये डिज़ाइन ज़रूर बनाएँ। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है, एक बार ट्राई ज़रूर करें। और फैब्रिक आप अपना पसंद का कोई भी ले सकते हैं। सो ये स्लीव पहले कट कर लेते हैं, उसके बाद हमने इसकी stitching करनी है। सो सबसे पहले हमने अपने फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लेना है। इस तरह से मैंने स्लीव का फैब्रिक डबल फोल्ड कर लिया है। अब इसकी जो चौड़ाई रहेगी वो आर्म होल के हिसाब से रहेगी। ये देखिए डबल फोल्ड है। सो जितना भी हमारा आर्म होल नॉर्मल रहता है उतना ही लेंगे। इसके बाद हमने स्लीव की जो लेंथ है, यानी हमारी स्लीव की लेंथ, फुल लेंथ जितनी भी होगी पहले उस पर मार्क कर लेंगे। सो ये लॉन्ग स्लीव बनेंगी। तो मैं 22 इंच पर मार्क कर रही हूँ। शोल्डर से लेकर रिस्ट तक की लंबाई जो है वो मेरी 22 इंच है। इसके बाद आगे की तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक कितना लेना है, सो यहाँ पर कम से कम 10, ज़्यादा से ज़्यादा 20 इंच, इसके बीच में आप कहीं भी ले सकते हैं। तो मैं 15 इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ, तो मैं 15 इंच पर मार्क कर दूँगी। आपको जितनी ज़्यादा गैदर्स चाहिए उसके हिसाब से यहाँ पर आप फैब्रिक ले सकते हैं। तो लास्ट 20 है, इससे ज़्यादा ना लें। तो मैंने 15 इंच पर मार्क कर लिया है। देखिए अब हमने स्लीव ओपनिंग का मार्क करना है, तो ये स्लीव थोड़ी फिटेड रहेंगी, तो आगे से हम फिट वाला मार्क लेंगे, यानी मैं 5 इंच पर मार्क कर रही हूँ। 4 इंच पर इसकी फिटिंग आ जाएगी, 1 इंच हमारा मार्जिन आ गया है आगे। तो इसकी फिटिंग देखिए हमने जो हमारी कलाई होती है वहाँ से ले लेनी है, बिल्कुल फिट करके। तो मेरा 8 इंच आया है, सो 8 का हाफ होता है 4 इंच, तो 4 इंच पर मेरी फिटिंग आ जाएगी, 1 इंच मैंने मार्जिन ले लिया है। इसके बाद बात करते हैं आर्म होल की। तो आर्म होल हमने उतना ही लेना है जितना हमने ज़रूरत होती है, तो नॉर्मल जितना भी है उतना ले लेंगे। मैंने 9 इंच पर मार्क किया। इसके बाद नीचे से और ऊपर से 3 इंच पर मार्क करेंगे और दोनों मार्क को हमने आर्म होल की शेप देते हुए इस तरह से मिला लेना है। अब हमने स्लीव की इनर साइड में मार्किंग करनी है, तो इंची टेप को इस तरह से दोनों पॉइंट पर तिरछा करके रखेंगे और एक मार्क कर लेंगे। इसके बाद हमारी जो स्लीव है वो बाइसेप्स से ज़्यादा लूज़ ना हो, तो अंदर की तरफ थोड़ा थोड़ा सा हमने गहराई देनी है इस तरह से। सो आधा से पौन इंच के अंदर की तरफ गहराई दे देंगे ताकि ज़्यादा लूज़ ना हो इस तरह से। अब हमने इसकी cutting कर लेनी है। सो जो हमने मार्किंग की है उसी के ऊपर हमने इसको कट कर लेना है। cutting करने के बाद आगे से हमने 1 इंच पर कट लगा लेना है, इतना फैब्रिक हमारा फोल्ड हो जाएगा। अब सेंटर में कट लगाएंगे छोटा सा। इसके बाद एक लेयर में हमने एक्स्ट्रा cutting कर लेनी है, तो यहाँ पर आधा से पौन inch extra cutting front arm hole के लिए होगी। इसके बाद देखिए अब हमने इलास्टिक ले लेनी है, तो इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो एक पैर यानी क्वार्टर इंच रहेगी इस तरह से।
अब हमने इलास्टिक की लेंथ कितनी लेनी है, सो वो देख लेते हैं। जितनी हमारी फुल स्लीव की लेंथ होगी उतनी ही लेंथ हम अपनी इलास्टिक की लेंगे। तो ये वाला मार्क मेरा फुल स्लीव का था बाईस इंच का, तो बाईस इंच की लेंथ पर हमने ये इलास्टिक कट कर लेनी है यहाँ से। इसके बाद अब हमने इसी लेंथ पर दो और कट कर लेनी है, यानी तीन लेंथ हमने इलास्टिक की कट करनी है जिनकी लंबाई बाईस इंच रहेगी। तो लंबाई आपकी स्लीव की बीस से बाईस इंच कुछ भी हो सकती है। सो मेरी बाईस इंच थी तो मैंने तीन इलास्टिक को बाईस इंच की लेंथ पर कट कर लिया है। एंड अब ये इलास्टिक हमने कैसे लगानी है, तो एक इलास्टिक हमारी स्लीव के सेंटर में आ जाएगी। तो सबसे पहले हमने सेंटर का यहाँ जैसे नॉच लगाया, एक सेंटर का नॉच हम मोरी में लगा लेंगे। सो एक इलास्टिक इन नॉचेस के ऊपर यहाँ से शुरू होगी और यहाँ आकर ख़त्म हो जाएगी। तो ये हो गई हमारी सेंटर की इलास्टिक। इसके बाद अब हमने मिडिल में दोनों साइड में लगानी है, तो यहाँ से आप चाहें तो ढाई इंच पर मार्क कर सकते हैं। सो पहले मैं ढाई इंच पर करके दिखा रही हूँ, दोनों साइड से हम ढाई इंच पर मार्क कर लेंगे इस तरह से। तो ढाई इंच का गैप भी आप रख सकते हैं, बट मुझे ढाई इंच का गैप थोड़ा कम लग रहा है, इसलिए मैं इसको तीन इंच का गैप करूँगी। तो सेंटर से आगे की तरफ मैं तीन इंच पर मार्क कर रही हूँ। ये ध्यान से देखिए, यहाँ मैंने तीन इंच का मार्क किया और इस साइड से भी मैं तीन इंच का मार्क करूँगी। अब जो मैंने तीन इंच का मार्क किया है यहाँ पर हम नॉचेस लगा लेंगे इस तरह से। सो आर्म होल का जो हमारा ये एक्स्ट्रा cutting है इस साइड में भी हमने यहाँ मार्क करके नॉचेस लगा लेने हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर आर्म होल की एक्स्ट्रा cutting कर दी है। अब इसी तरह से मोरी पर भी मैं तीन इंच पर नॉचेस लगा लूँगी। अब इनको सिलना कैसे है चलिए वो देख लेते हैं। सो यहाँ पर पहले हम अपनी जो मोरी है वो फोल्ड करेंगे, लेकिन जो हमने नॉचेस लगाए थे उनका मार्क हम थोड़ा सा आगे की तरफ ले लेंगे, क्योंकि नॉचेस फोल्ड होने के बाद अंदर चले जाएंगे। सो मैंने ये मार्क आगे की तरफ बढ़ा लिए हैं। अब जो हमने डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए फैब्रिक लिया है अंदर की तरफ, ये हमने इस तरह से इसकी मोरी फोल्ड कर देनी है। इसके बाद अब हमने अपनी इलास्टिक ले ली है। तो सबसे पहले इलास्टिक हम सेंटर में लगाएंगे। सो यहाँ पर सेंटर में आप क्रीज देख सकते हैं, मैंने आयरन की हेल्प से ये क्रीज बना ली है। अब इलास्टिक का एक सिरा यहाँ रखेंगे और तीन से चार सिलाई लगाकर इसको अच्छे से लॉक कर देंगे पहले इस तरह से। इसके बाद इलास्टिक को हमने खींचते हुए सेंटर के ऊपर रखना है, यानी क्रीज के ऊपर खींचते हुए रखना है। तो इलास्टिक को खींचते हुए हमने बीचों बीच एक सिलाई लगानी है, यानी ये इलास्टिक क्रीज के ऊपर आएगी जो हमारी स्लीव का सेंटर है। ये देखिए रॉन्ग साइड है और ये इसकी राइट साइड है। इसके बाद देखिए जो हमारी इलास्टिक का सिरा है वो हम आर्म होल के जो सेंटर का नॉचेस लगाए थे वहाँ से मिलाकर रखेंगे और यहाँ लाकर एंड कर देंगे। सो इस तरह से आप देख सकते हैं सेंटर की इलास्टिक हमने लगा ली है और ये फ्रंट से इस तरह से आएगी। इसके बाद अब हमने दूसरी इलास्टिक यहाँ से रखकर सिलनी है, तो इसका भी हमने जो सिरा है वो अच्छे से लॉक कर लेंगे तीन से चार सिलाई लगाकर यहाँ से।
इसके बाद देखिए जो इसका सिरा है यहाँ पर हमने दूसरी साइड में पिन के साथ इसको टक कर लेना है। सो इलास्टिक को सीधा करके यहाँ पर हम एक पिन लगा देंगे। पिन लगाने से हमें काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, हमें बार बार सेट नहीं करना होगा। और जो इलास्टिक का गैप है, यानी दोनों इलास्टिक का गैप हमने तीन इंच रखा है, वो तीन इंच ही आएगा। सो पहले थोड़ा सा इस तरह से करके सी लेंगे। अब पीछे की तरफ हमें फैब्रिक मिल गया है पकड़ने के लिए और इस साइड तो हमारी पूरी स्लीव ही है। सो आगे सिरे से हमने दोनों इलास्टिक इस तरह से खींचनी है और पीछे से भी दोनों इलास्टिक बराबर पकड़नी है और इन पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ इस तरह से देखेंगे, जब हम खींचेंगे तो इनका जो गैप है वो इक्वल हो जाएगा इस तरह से। अब हमने बस बीच में सिलाई लगानी है। तो मैं फिर से बता देती हूँ, देखिए इस साइड के दोनों इलास्टिक के सिरे पकड़ेंगे और मशीन के जो पीछे की साइड है यहाँ से भी दोनों इलास्टिक खींचते हुए पकड़ेंगे और बस अब हमने इसको सिलाई लगाना है। तो ये हमारी जो इलास्टिक है वो बिल्कुल आराम से सीधा सीधी लगेगी और इधर उधर कोई भी झोल नहीं आएगा। अब यहाँ भी सिलाई को लॉक करके निकाल देंगे। इसके बाद अब हमने दूसरी इलास्टिक लगानी है, तो दूसरी इलास्टिक के लिए मैं ये साइड चेंज कर लूँगी क्योंकि मैं इस साइड से कंफर्टेबल नहीं हूँ लगाने में, तो मैं इस साइड से लगाऊंगी क्योंकि यहाँ से पकड़ने में मुझे आसानी होगी। सो अब हमने इस नॉच पर रखना है जो तीन इंच का साइड का नॉच है। दो से तीन सिलाई लगाकर लॉक करेंगे। फिर से हमने इसका सिरा इस मार्क पर रखना है और पिन लगाकर इसको टक कर देना है। इसके बाद हमने इस साइड में भी बिल्कुल इसी तरह से दोनों साइड से पकड़ के बराबर खींचना है दोनों इलास्टिक के सिरे और इसमें बीचों बीच एक सिलाई लगाकर कंप्लीट कर देना है। तो लीजिए इसी के साथ हमारी इलास्टिक वाली जो स्लीव है वो रेडी हो गई है। ये इसकी रॉन्ग साइड है। अब मैं आपको इसकी राइट साइड दिखाती हूँ। देखिए कितनी ब्यूटीफुल गैदर्स आए हैं हमारी स्लीव में। और इसका जो आर्म होल है जैसा होता है वैसा ही है, कुछ भी चेंजेस नहीं है। आसानी के साथ ये आर्म होल कुर्ती में लग जाएगा। इसके बाद मैं आपको इसको क्लोज करके दिखा देती हूँ। देखिए कितनी ब्यूटीफुली हमारी गैदर्स बनी है और ये इसकी रॉन्ग साइड है। इसके बाद अब हमने इसकी फिटिंग कर लगानी है। तो सेंटर से इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक इंच का जो हमने मार्जिन छोड़ा था साइड में फिटिंग का, उसको कवर करते हुए पूरी स्लीव की लेंथ में फिटिंग लगा लेनी है। और आर्म होल हमने उतना ही रखना है जितना हमने कुर्ती के लिए अपना रखना होता है। सो यहाँ से मैं आठ इंच पे मार्क करके आर्म होल तक सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लूँगी। इसके बाद इसको सीधा कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो फिटिंग लगाने से पहले ही, यानी अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप पहले बाजू लगा सकते हैं, बाद में फिटिंग कर सकते हैं जब आप कुर्ती की फिटिंग करें। या अगर आप पहले फिटिंग लगाते हैं मेरी तरह तो आप पहले आस्तीन में इस तरह से फिटिंग लगा लें, देन इसके बाद कुर्ती पर अटैच कर लें। सो इस तरह से जो हमारी स्लीव है वो बिल्कुल रेडी हो गई और एक सेंटर की सिलाई बिल्कुल फ्रंट में आएगी और दो साइड में आएगी और नीचे की तरफ हमारी सिलाई की जो है फिटिंग आएगी। सो फ्रेंड्स, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे ये स्लीव डिज़ाइन बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी। इनफैक्ट मैं उन्होंने मेरी एक नहीं काफ़ी वीडियो में इस स्लीव डिज़ाइन के लिए रिक्वेस्ट की थी। सो, मुझे ये स्लीव डिज़ाइन बनानी पड़ी। हालांकि ये जो स्लीव है मैंने सिर्फ एक ही स्लीव बनाई है क्योंकि आ, मुझे सिर्फ रिक्वेस्ट के लिए बनानी थी, तो सिंपल मैंने थोड़ा सा फैब्रिक लेकर ये स्लीव को बनाया है। अगर आप इसको विंटर ड्रेस में बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा लुक देगा। फैब्रिक आप अपने पसंद से कोई भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप इस तरह का सिंथेटिक फैब्रिक लें। कॉटन में भी बना सकते हैं, लेलिन में भी बना सकते हैं या फिर रियॉन में भी बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for.